हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल critical study में। आज है 13 दिसंबर 2023 और 13 दिसंबर 2023 से Current Affairs के जितने भी important question बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? डी ऑप्शन राइट होगा, डी ऑप्शन राइट होगा। ये है भजन लाल शर्मा, जो राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है। ठीक है ना, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में भजन लाल शर्मा के नाम की घोषणा कर दी गई है। वह चार बार भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महासचिव भी रहे हैं। छप्पन वर्षीय शर्मा जयपुर के सांगानेर विधानसभा में पहली बार विधायक बने। उन्होंने कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, Padma Pani life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। ठीक है ना, जावेद अख्तर को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। ये है जावेद अख्तर। ठीक है ना, अनुभवी गीतकार एवं लेखक जावेद अख्तर को अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में Padma Pani life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा। उन्हें भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में योगदान के लिए यह अवार्ड दिया जा रहा है। वह जंजीर, दीवार, शोले, डॉन, काला पत्थर और मिस्टर इंडिया जैसे हिंदी फिल्म हिंदी सिनेमा की क्लासिक फिल्मों के सहलेखक हैं। अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल को पहले औरंगाबाद इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियन के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसको ए ऑप्शन राइट होगा, निखिल डे। निखिल डे को एंटी एंटी करप्शन चैंपियनशिप के चैंपियन के रूप में नामित किया गया है। निखिल डे को यूएसए द्वारा इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियंस के रूप में नामित किया गया है। United States Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs ने भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता निखिल डे को अब यह सम्मान दिया है। निखिल भारत में मजदूर किसान शक्ति संगठन के सह संस्थापक भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौथा क्वेश्चन है, वार्षिक सार अमरतला तोरग्रा महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, अरुणाचल प्रदेश में वार्षिक सार अमरतला तोरग्रा महोत्सव मनाया जाता है। ठीक है ना। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने पश्चिम कामेंग जिले में आयोजित इस महोत्सव में भाग लिया। प्रदेश का अमरतला अत्यंत धार्मिक महत्व का स्थान भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है global partnership of artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो यह नई दिल्ली में किया जा रहा है। ये ऑप्शन राइट होगा, नई दिल्ली में global partnership on artificially intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। जे पी ए आई की बहुउद्देशीय पहल है जिसका उद्देश्य ए आई संबंधित प्राथमिकताओं पर आधुनिक अनुसंधान को बढ़ावा देना है। इसमें Intel, Reliance Jio, Google, Meta, Paytm और माइक्रोसॉफ्ट सहित दुनिया के top artificial intelligence game changer भाग ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में डोनाल्ड टास्क को चुना गया है। बी ऑप्शन राइट होगा। ये है डोनाल्ड टास्क जो पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। दो महीने पहले हुए चुनाव के गठबंधन की जीत के बाद टास्क सत्ता में आए हैं। संसद के 460 सीटों वाले निचले सदन में के टास्क के समर्थन में 248 सदस्यीय वोट पड़े। पोलैंड एक मध्य यूरोपीय देश है। इसकी राजधानी क्या है? वार्सा है इसकी राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स, संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है? तो यह भारत और वियतनाम के बीच, बी ऑप्शन राइट होगा, भारत और वियतनाम के बीच विनवैक्स 2023 आयोजन किया जा रहा है। भारतीय सशस्त्र बलों की टुकड़ी संयुक्त सैन्य अभ्यास विनवैक्स 2023 के लिए हनोई पहुंच गई है। विनवैक्स के चौथे संस्करण का आयोजन हनोई वियतनाम में किया जा रहा है। विनवैक्स एक्सरसाइज भारत और वियतनाम देश के बीच आयोजित किया जा रहा है। इस बार का यह अभ्यास 11 से 21 दिसंबर 11 से 21 दिसंबर 2023 तक आयोजित किया जा रहा है। अभ्यास विनवैक्स साल 2018 में शुरू किया गया था।
तो आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। आपको उस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।